जी हाँ दोस्तों, एकदम आपने सही सुना। अगेन आज मैं खेल रहा हूँ solo vs squad और आज मैं आ चुका हूँ मिल पे काफ़ी टाइम के बाद। और दोस्तों यहाँ पे आ चुके हैं मेरे साथ तीन या चार स्क्वाड और भाई साहब फाइट भी स्टार्ट हो गई। बंदे उतरते उतरते फाइट करना स्टार्ट कर देते। अरे मुन्ना, तुम्हारे पास तो गन ही नहीं है। दोस्तों ये बंदा उधर से भागकर इधर आया गन लूटने के लिए, बट भाई इसकी इधर कब्र खुद गई। अरे यार ऊपर में तो काफ़ी ज़्यादा फाइट हो रही है दोस्तों, जाना पड़ेगा। अरे लग जा, एक गोली का रह गया था भाई कसम से। भाई इसको कोई और बंदा ना मार दे बस, नहीं तो अपना हो जाएगा किल चोरी। अभी एक बंदा नॉक पर है, रुको। चलो भाई साहब फिर का किल। अबे तुम लोग क्या कर रहे हो भाई, क्या मैंने मारा दोनों को। अभी एक और आ गया। ओ भाई ओनली रेड नंबर, क्या था ये? hacker है भाई, hacker है HASIB भाई, hacker है। चलो भाई साहब यहाँ पे पाँच किल हो गए। दोस्तों मानना पड़ेगा MP5 तबाही गन है, मतलब क्या मैंने मारा उन्हें पता भी नहीं चला और वो लोग ख़त्म। एक टाइम था दोस्तों जब MP5 को कोई भाव नहीं देता था, बट अब के टाइम भाई MP5 का दबदबा है, क्रेज है भाई क्रेज। अबे दोस्तों ये बंदा ना निश्चिंत होकर अपने टीममेट्स को रिवाइव दे रहा था, बट भाई इसकी मैंने गोभी खोद दी और ये अपने टीममेट्स को रिवाइव ही नहीं कर पाया। दोस्तों हम लोगों ने इसे मार के गलती करी, ये जब अपने टीममेट्स को रिवाइव कर लेता ना तब हम लोग मारते तो और भी ज़्यादा बंदे अलाइव हो जाते, बट कोई ना यार, छोड़ो हटा, होता है। अभी हम लोगों ने कर दिया हितलिस, अभी हम लोग सीधा जाने वाले हैं हितलिस वाले बंदे के पास और उसकी कब्र खोदेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक कर देना और अगर एकदम से नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, एक सब्सक्राइब जरूर से करना ऐसी और amazing game play video miss नहीं करने के लिए। वैसे दोस्तों इस वीडियो पे हम लोग लाइक रखने वाले हैं ज़्यादा नहीं 20 लाइक का। I hope कि आप लोग 20 लाइक कंप्लीट करवा दोगे, करवा देना यार, अपना छोटा भाई समझ के करवा देना। वैसे दोस्तों हिटलिस्ट वाला बंदा हम लोगों के सामने ही है, पता नहीं क्या कर रहा है भाई। ये देखो भाग रहा है भैंस की टांग, बॉडी बॉडी। अबे चलो भाई साहब लास्ट में हेड लग गया उसे और उसका सोनिया चलो डाउन भी हो गया, क्या बात है। चलो दोस्तों यहाँ पे हमारे हो चुके हैं सेवन किल और मेरे को छोड़कर अभी उनतीस बंदे अलाइव है। सामने वाले दिल से ना दोस्तों किसी बंदे ने अपने टीममेट्स को रिवाइव करी है तो भाई वहाँ पे वो हो सकता है या फिर भाग भी गया होगा यार, कोई गारंटी नहीं है, जाकर देखना पड़ेगा। अगर वहाँ पे वो होता है तो भाई उसकी कब्र खोदेंगे हम लोग। वैसे दोस्तों काफ़ी देर हो चुकी है उसे रिवाइव किए हुए, तो हो सकता है भाग भी गया हो यार। मेरे को जहाँ तक लग रहा है ना कि वो भाग गया होगा, बट हम लोग जाकर देखेंगे यार, कहीं मिल जाए तो अच्छी बात होती। सामने ग्लू लगी है, मतलब यहाँ पे फाइट हुई है, लग तो रहा है।
बाइक भी है भाई। दोस्तों अगर बाइक यहाँ पे है तो भाई वो बंदा भागा नहीं है, यहीं पे है। और शायद से मेरे को लग रहा है कि वो कैंप कर रहा होगा, बट यार अपने को टेंशन नहीं लेना क्योंकि अपने पास है एम पी फाइव मैक्स। सीधा हम लोग बंदे का खोपरा उड़ा देंगे इसकी भैंस की टांग। सामने से पहले हम लोग टोकन ले लेते हैं क्योंकि हिटलिस्ट भी करना होगा ना यार। चलो भाई साहब नौ सौ टोकन हो गए। सामने से कोई बंदा फायरिंग किया, मतलब दोस्तों यहाँ पे बंदे हैं और फाइट भी हो रही है। सामने कोई बंदा नॉक पर है। अरे भाई फ्री का किल मिल जाता, बट वो बंदा चालाक था, कवर में चला गया। यहाँ पर और भी बंदे हैं। अरे भाई ये देखो रिवाइव करने जा रहा है उसे। चलो भाई साहब ये भी नॉक, क्या बात है। चलो फिनिश भी हो गया। भाई साहब अपने को रिस्क नहीं लेना है, नहीं तो किल चोरी हो सकता है। चलो भाई नॉक वाले बंदे को फिनिश कर देते हैं हम लोग फटाफट। अबे कहाँ गया, ये रहा भाई इधर छिपा पर है। चलो दोस्तों यहाँ पे मेरे को मिल चुके हैं एक और फ्री का किल। एक मेरे को मील पे मिला था और भाई एक यहाँ पे। मज़ा आ गया भाई फ्री का किल लेकर। भाई लूट है कि क्या है ये, इतना अच्छा लूट भाई, मज़ा आ गया लूट करके यार। थॉमसम है, एसी एसी है भाई, इसमें कुछ नहीं, ये तो भिखारी था। अबे कोई गाड़ी लेकर आया, एक मिनट रुको तो दोस्तों, कौन है भाई? अबे बाइक वाले तुम्हारी तो बिना स्किल के बाइक चलाओगे, खुद गई ना कवर। भाई साहब ये तो मारा अपने टीममेट्स का माइनस भी करवा गया। पक्का दोस्तों इसके टीममेट्स ना इसको गाली दे रहे होंगे क्योंकि इसने हरकत ही वैसी करी थी। भाई साहब बिना स्किल के बाइक चला रहा था, बताओ हद है मतलब। कहाँ से आते हैं ऐसे महापुरुष। वैसे दोस्तों अपना हो चुका है यहाँ पे किल दस और मेरे को छोड़कर बंदे अलाइव है तीस, जो कि वाकई में एक दमदार बात है। लग रहा है कि इस बार भी बीस प्लस किल होने वाला है यार। दोस्तों आजकल ना मैं कुछ ज़्यादा ही प्रो हो गया हूँ, हर एक लॉबी में पंद्रह प्लस बीस प्लस किल ऐसे कर रहा हूँ भाई। और पता है दोस्तों मेरा हाईएस्ट किल है हीरोइक वाली लॉबी में ट्वेंटी सिक्स है, छब्बीस किल मैंने करा था कुछ टाइम पहले। उस टाइम मैं ना हीरोइक के एक या दो स्टार पे था तो करा था भाई, मतलब आधा लॉबी मैं अकेले ही खा गया था। और दोस्तों तुम लोग ना मेरे को कमेंट करके बताना तुम लोगों का हाईएस्ट किल कितना था और किस रैंक में था। मैं भी तो जानूं यार मेरे सब्सक्राइबर्स कितने अखंड लेवल के प्रो बंदे हैं। दोस्तों अभी हम लोग हिटलिस्ट वाले के काफ़ी ज़्यादा क्लोज आ चुके हैं और मेरे को लग रहा है कि इस घर में बंदा है। अरे पैरों की आवाज़ आ रही है, बंदा इधर से निकला। एक मिनट, ये देखो भाग रहा है भैंस की टांग। अबे चलो भाई साहब नोक, क्या बात है, ये ख़त्म। अबे हिटलिस्ट वाला बंदा सामने से मार रहा है, उधर ना किसी और से वो फाइट कर रहा है। अबे इस घर में बंदा, एक मिनट। अबे जी एटीन के टट्टे, हाँ ना भाई तुम मार लो मेरे को जी एटीन से, हम तो अखंड लेवल के नूबरे बंदे हैं ना, तुम्हारे जी एटीन से हम मर जाएंगे। पहले मैं हितलिस वाले बंदे को देखता हूँ, रुको। सामने से ये फायरिंग किए जा रहा है, ऊपर में ना किसी बंदे से ये फाइट कर रहा था। ये देखो ग्लू लगा के खा रहा है वहाँ पे, पैक कर दिया इसकी भैंस की टांग। ले मुन्ना नैरी के लौंडे, भाई साहब नैरी लगा के रखा है इसकी भूत की।
लो पैक कर दिया भाई फुल्ली। अब हम लोग जाए तो जाए कैसे, सामने तो बंदे नहीं है ना। रुको दोस्तों, मेरे पास है लड्डू चार। अब इसकी भाई बच गया भाई कसम से, क्या बचा ये। अभी तो ये ख़त्म था। इसका टीममेट है दोस्तों, हितलिस वाले बंदे का ना टीममेट है। मेरे पास है लड्डू, ये गरम गरम लड्डू खाओ और मर जाओ। एक और ले लो तुम। अबे डैमेज नहीं आया, फेंका कहाँ पे और गया कहाँ पे, देख लो। अबे ये देखो इधर भाग रहा है भैंस की टांग, तुम्हारी तो हेड लग जा भाई। भाई कसम से एक गोली का रह गया वो, ये भी निकल गया। दोस्तों एक ही धोखा देती भाई, मेन टाइम पे ही धोखा देती है ये दोनों, कसम से दोनों को ना हेड लगता है यहाँ पे। कभी कभी एक ही मक्खन की तरह चलता है और कभी कभी एक ही ना हद से ज़्यादा रिक्वेल करता है भाई। गरेना वालों तुमको मैं क्या बोलूँ, मेरे पास शब्द नहीं बचे हैं बोलने के लिए। तूने मेरे हितलिस वाले बंदे को मारा, तेरी तो हो गया मन खुश, और करेगा किल चोरी। भैंस की टांग दोस्तों पता है इसने किल चोरी कर लिया मेरा, हितलिस वाले बंदे को इसने मार दिया। अरे भाई ड्रोन में कोई बंदा दिखा रहा है सामने, सामने हमारे कोई बंदा है दोस्तों। अबे ये देखो भाग रहा है भैंस की टांग, तेरी तो एक मिनट बॉडी बॉडी। अबे चलो भाई सब नॉक, क्या बात है। चलो भाई उसका भी किल मिल गया जिस बंदे ने मेरे हितरिस वाले बंदे को मारा था। घर के ऊपर हम लोगों ने नॉक करा था ना, उसका किल मिल गया है दोस्तों। लूट पानी कर लेते। अरे भाई क्या लूट, अभी कौन मारा रे भैंस की टांग, किसको मरना है अब? अच्छा तेरे को मरना है क्या? देखो दोस्तों वो ऊपर से जंप करके आ रहा है, लेकिन पीछे से जोन भी आ रहा है, निकलना पड़ेगा। पहले हम लोग सेफ जोन में जाएंगे, उसके बाद हम लोग फाइट लेंगे भाई, नहीं तो मैं हमेशा ना जोन में फंस जाता हूँ, उसके बाद निकलना मुश्किल हो जाता है। इसलिए पहले सेफ जोन, उसके बाद फाइट लूँगा। अरे रुको मैं माइन लगा देता हूँ, एक मिनट, मेरे पास माइन एक है। अगर कोई बंदा आया तो भाई फूटेगा माइन। बोल हबीबी तुम किधर घुसती हाँ बताओ, तुम्हें बंदा ना दिखती, तुम सीधा घुस जाती हमारे मुंह में। बेचारा लगता है अभी अभी रिवाइव होकर आया था, इसके पास ना अच्छी वाली लूट भी नहीं थी। वैसे दोस्तों अपना हो चुका है यहाँ पे पंद्रह किल और मेरे को छोड़कर अभी तेरह बंदे अलाइव है। लगता है भाई बीस प्लस किल होगा। अबे अरे भैया जी, अरे भाई बच गया दोस्तों, बट हम लोग इसे रश करके मारेंगे, अपना किल है, ऐसे कैसे जाने दे सकते हैं। अबे गया कहाँ? अच्छा इधर है, ये देखो कैम कर रहा है भूत की। भैया जी तुम तो गए। अबे अबे ये कैसे हुआ?
मैं कैसे मर गया? hacker है भैया जी, hacker है भाई, दोनों बंदे hacker है भाई। मैं फुल्ली कवर में था, उस बंदे को मैंने इतना रेड नंबर मारा, वो नॉक क्यों नहीं हुआ? और ये बंदा कहाँ से आ गया? दोस्तों मैं चला सीधा freefire डिलीट करने। भाई साहब हमारी बस की बात नहीं है गेम भाई, ऐसे ऐसे नेक्स्ट लेवल के कैंपर आ रहे, क्या बताया जाए। भूतनी के मेरे को लगा एक बंदा है घर के अंदर, और भाई एक और यहाँ पे छिपा हुआ था, और पता नहीं ये कब आया, मेरे को पता भी नहीं चला। और मैं मर कैसे गया कुछ समझ में नहीं आया मेरे को। छोड़ो हटाओ जाने दो। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, और अगर एकदम से नए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलो मिलते हैं कल एक नए गेम प्ले वीडियो के साथ, तब तक के लिए सबको love you all, take care, bye bye.